विचार गुरुबाणी विच आज असे श्रीबुरु ब्रंस सही देखा शेसो ब्यासी उत्ते अंकित ओखी कड़ी ना देखन देई अपना भेत समाले शव्द विचार करांगे ये शव्द सही श्रीबुरु अजिन देखा शेद गिता हुआ है जो के तनासरी रागा अंकित है और सर्वन कर देऊं ते शव्द ते इस्तिविचार तनासरी महला पंजवा ओखी कड़ी ना देखन देई अपना भिर्द समाले हाथ दे रख है अपने को सास सास फृत पाले प्रबस्यों लाग रेओ मेरा चीत आद अंत प्रबसदा सहाई तन हमारा मीत रहा मन बिलास पय साहिब के अच्रज देख बढ़ाई हर सिमर सिमर आनद कर ननक प्रबपूरन पैज रखाई हे पाई ओ प्रबू अपने सेवक नों कोई दुख दिन वाला समा नहीं विखड़दा ओ प्रबू अपना मुंड कदीमा दा प्यार वड़ा सुवाओ सदाचिते रखदा है प्रबू अपना हाथ देके अपने सेवक दी राखी करदा है सेवक नों उस दे हरेक सादे नाड पालदा रेंदा है हे पाई मेरा मन वी उस प्रबू न जुड़या रेंदा है जो शुरू तों अखीर तक सदा ही मददगार बनिया रेंदा है सादा ओंबित्तर प्रबू तान है उस दिर सदा सिफ्ट सला करनी चाहिदी है हे पाई माल्क प्रबू दे हरान करन वाले कोटों वेके उस दे बड़े आई वेके सेवक दे मान विच सेवक दे मान विच वी खुशियां बढ़िया रेंदिया है हे नानक तुवी परमात्मादा नाम सिमर सिमर के आत्मक अनादमान जिस वी मनुक ने सिमरन कीता प्रबू ने पूरे तोरते उस दे एज़ित रख लई इस शावद मेंच गुरू सहब सानों को पुदेश का रहे हैं के हे पाई जो साड़े जन्मान जन्मान तो लेके अखीर तक मदद करदा है उस दा नाम सिमरन दा पुदेश कर जो भी मनुक उस सर पकला समरत प्रबू ने समर्दा है ते उस दे दर पते प्रवान हो जन्दा है फिर उस मनुक दी प्रबू आप रख्या करदा है उस दी इज़ित दी राखी प्रबू आप करदा है तुर्की बाणी नल गुरी सांच पाउंडी गुरू नानक दे रादे पंदी बुरू तन तन सैफ शीरी गुरू गुरांट साथ जी दे लड़ लगो विजन 1469 चैनल नों लाइक शेयर के सब्सक्राइब करना ना बुलना जी वाहिबर जी का कालसा वाहिबर जी की फते